हेलो फ्रेंड्स वेल्गम दो मोब लोग क्लासी विल्स मेरा नाम है मोहित और आज हम खड़े हैं कोरियन सब कंपेक क्रोसेवर SUV के सामने जिसका नाम है हुंडाइ क्रेटा 2014 में लाँच हुई थी और ये 2020 का सेकेंड जेनरेशन वेरिंट आप देख रहे हैं पैटल और डिजल में आती है और रहें शुरू थी ओन रोड 11.63 लेक रुपीज और टॉप मोडल की किमत है 20.84 लेक रुपीज और ये टॉप मोडल SX आप देख रहे हैं Safety केंड़ दो Airbag, ABS, EVD, Central Locking, Power Door Lock, Child Safety Lock, Day & Night Rearview Mirror, Seatbelt Warning, Door Hazard Warning, Side Impact Beam, Front Impact Beam, Tire Pressure Monitor, Vehicle Stability Control System, Engine Immunizer, Cross Sensor, Automatic Headlamp, Electronic Stability Control, Passenger Seatbelt Reminder, Emergency Stop Signal, Pedal Lamp with Welcome Function, Bugler Alarm, Dual Horn, Rear Camera, Anti-Therp Device, Speed Alarm, Speed Sensing, Auto Door Lock, IOSOFIX Child Seat Mount, Pre-Tensioner & Force Limiter Seatbelt, Heal Assist, Impact Sensing, Auto Door Unlock, Rear Sensor And a very attractive and bold looking new Kirito And this is Treo Beam LED Headlamp, LED with TRLs And a fog lamp with indicators Front skirt plate And this is a great style of bold grille Center Hyundai logo And this is a great style of radar And this is a great style of radar Roof rails Sunroof Tarkfint antenna पॉर पंट्री मीटर लेंट है वन पंट सिक्स मेटर हाइट है टूपंट सिक्स मीटर वीलबेस है वन नैंटी में में ग्राउंड क्लेरंस है और लगबख करेटा का और यह वाइट कलर आप देख रहे हैं सिल्वर रैड ब्लू औरेंज ब्लैक और ग्रे कलर का अप्शन भी है ड्यूल टों में ब्लैक कलर का अप्शन मिलेगा किया से ल्टोज का भी रिलेशन है क्रियेटा से और यह हैं इसके 17 इंच के अलोई वेल सिल्वर फिनिस में 215 बास 60 टूबलेश टायर हैं आगे और पीछे डिस ब्रेक मिलेंगे इसमें आपको आगे मैक पर्शन स्ट्रेट्स विद कॉल स्प्रिंग सस्पेंसे मिलेंगे और पीछे कप्लेट टूरेजन बेम एक्सल सस्पेंसे मिलेंगे एलेक्रिकली अजिस्टोल ओर विम विद तर्न इंडिकेटर्स और चैन्ने में असेंबलिंग होती है हुंडाई किरिटा की हाई स्ट्रेंद स्टेल से बनी है हुंडाई किरिटा की बोड़ी और बैक से कुछ ऐसी लिखती है ये एल्यूड टेल लाइट और यहां मिले जाए आपको हुंडाई की बेजिंग कृरेटा की बेजिंग एकिस्ट की बेजिंग यह अब पर मिल जाता है रिफ्र पालिकिंग कैमरा और रियर में आपको चार्च सेंसर मिल जाएंगे रियर रेफ्लेक्टर पालिकिंग लाइट मैं इस्कुटप्लेट एस्टों टाल पाइप रियर वाइपर डिफागर्स के साथ आई यह बूट अपन करके देखते हैं और यहां आपको मिलेगी 433 लीटर की बूट स्पेस शिक्ष्टी फॉर्टी स्प्लिट स्वीट से मिलेंगी यहां आपको मिल जाता है टोहूक थोड़ी स्पेस बूट लाइट यहां भी थोड़ी सी स्पेस मिल जाती नीचे और यहां मिल जाता हमको इस टेल रिम स्पेर वील विट टूल केट्स आड़सल ट्रे एग आई यहां पैसेंस आड़ खूल के देखते हैं और इसमें आपको फॉर्ट स्पीकर का मुजिक शुटर मिलेगा पावर विंडोस के कंट्रूल थोड़ी स्पेस स्पीकर बॉटर होल्डर और यहां डॉर पर आपको संसेड मिल जाते हैं और यह टू टॉन ब्लैक एंड ग्रेस इंटिरियर और यह पार्ट आफ एक्सेसरीज हैं पैनरामिक संरूफ ग्रैब हैंडल एल लाइट्स के साथ और यह में दो ऐसे वेंट्स मिल जाते हैं थोड़ी स्पेस यूएसबी पोर्ट के साथ और ऐसे इता है फ्रेंट डैसबॉर्ड लैथर अप स्टेरिंग वील गेर नॉप शूतिंग ब्लू एंबेन लाइटिंग है आई यह आप ड्राइवर साइड और खूर के देखते हैं और यह दो पर पावर विंडोस के कंट्रोल्स डॉर लोक अन्लोक करने की स्वीच और विंग के कंट्रोल्स दोर पर थोड़ी सी स्पेस यहां पर बॉटर होल्डर स्पीकर और काफी स्टाइलिस फ्रंट सीट्स हैं बूट अपन करने का स्वीच यह एलेक्रिकली एडजिस्टिबल डी कट्सेप स्टेरिंग वील ऐसी वेंट्स इंजन स्टाइब स्वीच ट्रेक्शन अनफ स्वीच लाइट एडजिस्ट्मेंट स्वीच आम रेस्ट यहां पर भी थोड़ी स्पेस मिल जाती है मैन्वा हंब्रेक दो ग्लास होल्डर रेस्ट संसेड कार्ड होल्डर के साथ रीडिंग लाइट्स संग्लास होल्डर और यह दे और नाइट रियर व्यू मिरर पैसेंदर साइट संसेड वनेटी मिरर के साथ और यह कूल गलोब बाक्स और यह है शिक्स पिंट मैनूल ट्रांस्मिशन और अट्मेटिक ट्रांस्मिशन को अप्शन भी है और आगे आपको मिल जाता है वाइलेस चार्जिंग पैड टॉल विल्ड चार्जिंग सोकेट दो यूस्बी पोर्ट ऑट्मेटिक क्लाइमेट कंट्रोल की स्विच और यह है 10.24 इंच का टॉस्किन इंफोर्टिक सिस्टम स्पोर्ट करेगा एफ एम रेडियो यूसबी ओक्स ब्लुटूथ एंडर ओटो एपकार पे एडवांस ब्लू लिंक ब्लू लिंक इंटेगरेटड स्मार्ट वोच अप वाइपर के कंट्रोल इंडिकेटर एंड लाइट के कंट्रोल लेफ में मिल जाते हैं आपको इंफर्टर ने के कंट्रोल स्टेरिंग पे राइट में मिल जाते हैं आपको इंस्ट्रुमेंट क्लेश्टर के कंट्रोल क्रूस कंट्रोल लेधर एप स्टेरिंग वील है और कुछ आसे का इसका इंस्टुमेंट क्लस्टर टी एफटी स्क्रीन के साथ लेधरी झाल और यह 1500 CC inline 4 Cylinder CRDi diesel BA6 engine 113 horsepower है 250 Nm टॉर के 21.4 का एवरेज मिलेगा 50 लिटर के फ्यूल टेंग से हाँ तो कैसे लिए कि आपको न्यू हुंडाइ क्रेटर हमें कमेंड में बताना जुरूर अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक अगर आप मेरे चैनल पहली बाहर है तो प्लीज झाल